मुझे लिए यहां पर सदा बाहरी मिर्चे हैं और उनके ट्रीज के पत्ते एक बार तो खार हलके पीले होंगे अब नहें आएंगे और यह वन टाइम वाली हैं मिर्चे हमने तो यह शिमला मिर्च समझ के लगाई थी पहुद लेकिन निकली इस इन पर भी आ रही है विशिदी शुरू होगी मिर्चा इसमें इसमें थोड़ी बत लगी है यह ले जाते हुद अभी तोड़ी थी हमने हफ्ता पहले फिर होगे मिर्चे है अब थड़ा सीजन जैसे आफ और ना तो पीड़ पे लाल होने लग दूए विर्ची कितना डार्क शेड़ है कि रहने का काम खतम करते चले हैं तो ज्यादा चोटी उनको छोड़ दो चोड़ देंगे तो कि फिर आएंगे दो चार दिन में तो उसे रुखाने होंगे कि मस्में देख से और गाएं हो बस्व कि और में अगाएं प्रॉप कि अधोर कि अधने देख में देखो कि आए मंदिर वाली साइड में लॉन है हमारा उसमें गुडाई करके और खाट डाल दिये सब में अब यह गुलाब की कटिंग भी कर दिये इसमें फस्क्लास गुलाब आएंगे इसमें बहुत शांदार पिंक कलर का पूल आता है वह डहलिया है यह हमारे औजार पड़े हैं इसमें भर-बर के खाद लाई थी रश्मी नीचे से जय हो बोले बंडारी जय श्री कृष्णा हाँ अब कि खुर्पी ठंग जाती है यहां पर सबकी जगह है अपनी अपनी कटर को रखेंगे बहार तो कभी उज़रत पढ़ती रहती है इसको लॉक लगाएंगे लॉक लगए अब खुलेगा नहीं इसको रखते हैं यहां पर एक अदिम मुली भी निकाल लेते हैं बच्चों के लिए जो हो रही है चार पांच देखते हैं कितनी निकलती है कि यह उपर को यह कुछ लंबी नहीं है लंबी नहीं थी उपर युपर थी चोटी सी टंकी सी निकली है इसको भी निकाल लो एक अधि अधिक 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 लंबी नहीं है यह इसको भी निकाल लो और यह कोई बात नहीं जो मिल जाए बे मौसम की है ना यह अ है कि अधिक अधिक दिन्राफा भी दिन्राफ का बशाए पत्लित एक व्याइट और अधिक अधिक कोण कोले एक से वह बहुत पिने को यह इस अभी नहीं है ना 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 कि वह थी जित आए इस पत्लि मिला determ निया प्रशी बना लेन दे यास्त कि बर्जारि में अघयान समय मजा वेडिन ऐसंद 광 moss दूर देला को जो होगी प्त्तो की बुर्जी बढ़ा लेना अमरूद भी तो रहा गया हमारा अमरूद बंदर के ड्रके मारे कह रहे हो तोड़के लेजाए अभी है तो तो अच्छा ही क्योंकि हम टेस्ट करना चाहते है अच्छिए को कि स्प्रेट्री के कैसे हैं पहली बार यह थोड़ ने फिर हमारे इस संदर से अम्रूद के ट्री का पहला अम्रूद उपर जाके काट के खाके देखते हैं इसको सरफ टेस्ट करने के लिए था दिल्ली जाएगा एक अम्रूद को दिल्ली ले जाएगी चलो गॉल वाली मुली तो नहीं हुई अभी कि यह एक निकाल लो गोल मुली अभी चोटे हैं चैलो जी आएंगे तो खर हमारे लाइक निकल जाए इस सर्दियों में इबू भी मिलेंगे तरको अच्छी बात है चाहर डालेंगे पाकी त्यानिया भी करनी है गाड़ी में समान भी रखना है फ्रेंड्स वेरी वेरी गुड मॉर्निंग आज हम पिर जा रहे हैं दिल्ली बहुत जल्दी चक्कर लग रहा है दुबारा क्योंकि कुछ काम है दिल्ली में लगबख 20-25 दिन यहां पर आम रहे और फिर से जाना पड़ गया दिल्ली और सुबह के बज रहे हैं लगबख अंधेरा है वैली में तो रोशनी थोड़ी सी हो रही है लेकिन अभी प्रॉपर रोशनी नहीं हुए है और कैमरे में भी शायद फोटो आ रही है कि नी आ रही है बहुती लाइट से आ रही है गाड़ी बिल्कुल रेड़ी है चलने के लिए बढ़ा शीशे पर पर्दा ओं मारना पड़ेगा कपड़ा पानी बहुता है अभी जुंगुर के वाज आ रही है चंदा मामा बाबा चंदा मामा दिल्ली में मिलेंगे अलकी अलकी रोशनी तो होने लग गई है हमारी गाड़ी चल पड़ी है 375 किलोमेटर के अपने सफर पे और दिल्ली हम पहुंचेंगे लगबग चार बजे के आसपास और अगर कहीं नहीं रुकेंगे रस्ते में तो हम लगबग तीन बजे पहुंच जाएंगे दिल्ली दोस्तो आज रास्ते में शूट नहीं करेंगे क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ही हमने एक व्लॉग डाला था जिसमें हमने जो मुक्तेश टेर और आपको भी धर्शन करते हैं इस खूपसूरत मंदी के मता वैष्णदेवी की गुफ़ा की तरह इस मंंदिर में गुफ़ा है जिसमें माता के नो भवे स्वरूपों के दर्शन करने को मिलते हैं बहुती सुन्दर और खुबसूरत मूर्तियां हैं जिनको देखकर मन और आत्मा दोनों तृप्त हो जाती हैं तो आप भी दर्शन कीजिए माता के इन खुबसूरत स्वरूपों के जयो बोले नात चार-पांच दिन हमने बच्चों के साथ घर में ही बिताए और कल हमारा अब वापस जाने का प्रोग्राम है तो बिटियरानी आई थी हमसे मिलने के लिए और आज हमारा घर में डिनर बनाने का मूर नहीं है तो हम लोग आगे है टेंपल स्प्रीट रेस्टरेंट जो कि अशोक नगर तिलग नगर में है बहुती टेस्टी खाना है यहां का और इडली तो बहुती स्पेशाल है केले के पत्ते में लपेट कर यहां सर्व करते हैं तो आज कुछ चैनीज भी खाएंगे और कुछ साथ इंडियन खाएंगे हमारे शोरे बाबु तो चैनीज काफी पसंद करते हैं और गुडिया भी वेट कर रही है मैंनों हाक में पकड़के कब खाना आएगा हम लोगों ने ओर्डर किया है एक चैनीज प्लेटर और एक साथ इंडियन प्लेटर हमारा बेटा निकिल और रिशिका तो जिम वाली डाइट लेते हैं और छे से साथ बजे के बीच में उनका डिनर खतम हो जाता है तो इसलिए वो लग नहीं आए है पहले सर्व हो गया है चैनीज प्लेटर तो चलिए स्टार्ट करते हैं और गुडिया रानी को तो संभालना मुश्किल हो रहा है टेबल पर उटा पटक कर रही है यह तो अरे कैसा है बेटा पारफा पारफा वह वाला नहीं है यह वाला अरुछ तो चनर लिए उटी लग रहा है अंज कर रहं है यह डिया यह वह तो किया करर रहा है किया करें हारु टीलो ए शाल्टर मां Yakush चाहिनीज के बाद आगया है SO थार्थ इंडियान एक बड़ी एसी डिश लिगिया है ये साव गनीयन फूट की और फिरंगा जुंडा बना और ये पूरा ट्राइ कलर में चटनी है यलो वाइट और ग्रीन और जोतिय वेसे थोड़ी यलो इसे इस सांबर भी बहुत अच्छी सी लग रही है और डोसा बहुत ही क्रिस्पी है मसाला डोसा अच्छी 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 अच्छ तो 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 परस्टाइम आई हो यहां बहुत अखेक पिन्स रा बिल्कुल अलग है तो अगया कि और मंगवाले बट बेट में जगा है अगया जगा है अगया है थे बच्चे चाहे घर में हो या बाहरों कोई टैंचन नहीं है उनको आप बिल्कुल दुनिया से कोई लेना दे इसलिए कहते हैं बच्पन सबसे बढ़िया है कोई टैंचन नहीं किसी भी चीज की कोई देख रहा है नहीं देख रहा है अपना मस्त है तो चलिए अपना डिनर फिनिश करते हैं और फिर चलेंगे घर की तरफ खाना खाली है था लेकिन जैसे मौसम थोड़ा सा थंड़ा हो हो गया है तो जलेवी चलती है आजकर यहां पर अगया बढ़िया बढ़िया शाज जले भी रबडी डाल विट देखा यह यह पर पहले भी हमने कहा है काफी टेस्टी होती है हुए देखा तो यह आगी है रबडी है लो खाओ और ले लेंगे कानी होगी को अगर रूख़ा तेस्ट बिल्कुल करारी है यहां जलेबी और रबडी बहुत ही टेस्टी बनाते हैं भाईया इसको फिनिश करके जल्दे से चलते हैं घर क्योंकि कल बहुत सुबह सुबह अर्ली मॉनिंग हम लोग निकल जाएंगे मुक्तेशवर के लिए और मुक्तेशवर से ज्यादा दिन दूर रहना अब हमें अच्छा न दिल नहीं लगता है थोड़ी दिन रुके हम दिली में और कल पहुंच गे थे हम मुक्तेशवर और यहां आकर जैसे आज यूजवल पत्ते गिरे होते हैं और घासफूस खूब बढ़ जाती है तो वह चीज फिर से हो गई है और फिर से हमें अब मेहनत करनी पड़ेगी में घाटी में धूप खिल गई है बिल्कुल बढ़िया सी सामने देखो किता बढ़िया सीन नजर आ रहा है हलकी हलकी फॉग है बादलों में क्लाउड से है थोड़े हलकी फॉग है लेकिन धूप बहुत बढ़िया खिली हुई है और जो बेले में गहरा थी हमारी अब सब्सक्राइन जिसको यहां पर बोलते है तुमड़े यह उपर ग्रिल पर आ गई है और इसमें हलक के छोटे से यह जिया गुष्ण गॉल गिया कहते हैं इससे यहां पर कहते है वह आने शुरू हो गय है और जो घैने पुरी गल गई है और पहाडों में अब जोसे और सुबह और शाम के टाइम पर तो हमें बहुत जरूरी चाहिए अभी तो थोड़ी सी धूप निकल गए अधर्वाइस मॉर्निंग में तो अच्छी खासी ठंड थी हैं नहीं सुबह तो ठंड थी अभी तो पत्ते हटा दिया है रश्मी ने यह इदर धेर लगाया पत्तों क यह सब इकठा करके खाद में जाएगा यह फूल भी हमारे मेंटेनिस मांग रहे हैं क्योंकि जब सर्दियां शुरू होती है ना कुछ पोदे तो नए लगेंगे इसमें और पुराने पोदों की कुछ कटिंग सुबह सुबह मैंने बना दी थी जो कि अभी लगता है कि हो ज काने पड़ेंगे जिरैनियम के भी फूल खतम हो गए इसमें उदर वाले जिरैनियम में आयों है यह कुछ हमने कटिंग बनाई थी अभी इनकी शेप देंगे हम पेड़ों की यह बना के गए थे हम कटिंग हम इसकी शेप देने के लिए एक चीज लेके आया है दिल्ली से ज से लेके आये हैं कैंची और इससे थोड़ी शेप बनाया करेंगे अपने जो ट्री आना यह शो वाले ट्री हैं उपर की साइड में लगे इनकी शेप बनाएंगे अब यह डहलिया दुबारा से फूट रहा ना इसमें आब आएंगे फूल और बढ़िया मस्त वाले यह आएंगे दिन में यह बड़े वाले के यह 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 तो यह सबसे नीचे वाले उसमें लगा देंगे आएंगे आज़ नीचे देखते हैं क्या हुआ हाँ कि एक वह फिरे की बेले तो गई है वो तो सीजन कटम जोटे मोटे दो चार लगे हुए कुछ जो लगे थे पीछे से बंदर खागे जब हम दिल्ली गए थे कि यह उपर की साइड में हमने पालक का बीज लगाया था लगबग आठ दस दिन पहले आठ दिन पहले ओ एक चुटकू सा खीरा भी हां नीचे हो रहा है एननुचा खीरा एक नीचे भी आ रहा है चलो भी दो चार खीरे तो और देगी यह बेल है उपर भी है दो तिन यह यह पूरी पालक है विच-विच में खर्पतवार भी हो गई रश्म वह टा देंगे अब इसी काम पर लगेंगे ना पालक तो मस्त हो जाएगी तरी इस बार बीज अच्छा था था हां बीज अच्छा था बहुत जल्दी यह लगबग आठ दिन में निकला आठ नो दिन में आठ दिन उपा तक फुटा हो आ गया पूरा एक चीज आपको दिखाते हैं हम एक चूट असान इतने साइस का चोड़ के गए थे वह यह देखो कद्दू भी आ रहे हैं हम इतने साइस का चक्ट एक चोड़ के गए थे जो अब आपको दिखाते हैं एक अफते में कितना हां मैं देखके गई थी मिरको थड़ा वो रहा था क्योसेटी को नना कद्दू मोटा हो गया है क्रियो सेटी थी थी ना थोड़ी सी यह देखो क्योंते निब्बू का जो पौधा है ना उसमें भी वह अरवेधिक नीम दालना पड़े दालेंगे उसके पत्तों में कुछ लग गया है कोई नीम प्रे डालेंगे है है हमारे पास नीम पास नीम जाल एक जब अपना किचें गार्डन और यह पूरा कोटेज का अरिया इसक क्या development हुई क्या काम हमें करना है वो भी तो हमें देखना होता है यह देखो डेलिया की नहीं नहीं बर्ट सारी हैं यह नहीं आ रही है और यह मोटा सारा डेलिया ओ बल फ्लावर्स तो बहुत ही आ गया है इसकी भी थोड़ी चटनी करनी है कि अब देखो कितना पीला खीरा हो गया उपर उतरवाद होंगी वाल ओजा चोड़ के बेच के लिए रख देना अब इसके लिए रखना है इन से पूछेंगे यह काफी फैल गया यह बड़ा हो गया बहुत बड़ा हो गया यह कलीया मुझे सबसे बैस्ट लगी इस बहल की कल कारी कुद्रत की इनको तो सबको ना जूले पर लटका दो इन तो भी करना है अब सैट करना है बेले सारी ना उबढ़ खाबड हो गई है इसके अंदर बहुरा बैठा हुआ है वह मदू मक्की थी चटास सकत्दू एक यह आया अरे वाह यह बहुत लगे है अब लग गए ब सब्सक्राइब करने के लिए मिलगी एक सब्सक्राइब हमारी और आगे हैं यह जड़ जाता है भी कच्छा पूल है ना इसमें कह रहा हूं इसके पत्तों में यह देख हां जो नहीं आ रहे हैं इसको निबू आ रहे थे इसमें यह यह वह सुंडी भी लगी है तो यह दवाई डालने पड़े गिए न कोई बात ने यह देखो यह बीच बीच में आ रहे हैं निफू यह सबसे बड़ा निम्बू तो मारा है अच्छा है ना थोड़े से निम्बू भी आप तो काफी लगे हूं है हुँँआ है दो फिर गुसी हुई है मधु मख्य उसमें हां तो पराग लेती है ना वह फूलों से रस लेती हैं वह एपल में भी दवाई डालने वाली यह दवाई मतलब वह हम नीम स्प्रें डालें वह यह नीम स्प्रें डलेगा अपिस आते हैं तो मन में एक जिग्यासा होती है कि जो चीज हमने लगा रखी थी वो कितने बड़ी हो गई है कैसी है उनको आगे क्या देख रेक की जुरत है तो हम लोगों ने इसलिए आते ही पहले अपना राउंड लिया है वेजिटेबल गार्डन का अब समय आ गया इस